इंडिया देरी फार्मिंग के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है क्रिशी पसुपालन तथा बकरी पालन से संबंधित जानकारियों के लिए आप इंडिया देरी फार्मिंग का यूट्यूब चैनल अभी जरूर सब्सक्राइब कर ले अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारा फेस्बूक पेज भी लाइक कर ले इस वीडियो में आप जानेंगे कि नाबाट क्या है इसकी स्थापना क्यों हुई और नाबाट की डेरी सबसेडी योजना क्या है भारत सरकार की पहल पर भारती रिजर्व बैंक द्वारा 12 जिलाए 1982 को राष्टे क्रिसी और ग्रामिन बैंक के यानी नाबाट की स्थापना हुई ग्रामिन विकास के सेत्र में नाबाट की भूमी का अभूद पूर्व है क्रिशी कुटीर उद्ध्योग और ग्रामिन उद्ध्योगों के विकास के लिए लोन को सुविधा जनक बनाने और विकास को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने राश्ट्री कृष्टी और ग्रामिण विकास बैंक नाबाट की स्थापना एक सीर्षस्त विकास बैंक के रुप में की यह संस्था बैंकों को वित्तिय सहायता प्रदान करती है ग्रामिन छेत्रों में विभिन्द विकास कतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए नाबाट बैंकों को निवेश और उत्पादन रिण उपलब्द कराती है नाबाट डेरी सप्सेडी क्या है? भारत में डेरी फार्मिंग को बढ़ावा देने के लिए नाबाट द्वारा डेरी उध्यमिता विकास योजना यानि डेरी इंट्रेप्रिनियोर्शिप डेवलप्मेंट स्कीम के तहट डेरी सब्सेडी सुरू की गई है इस योजना के प्रमुकुद्देशे हैं पहला, स्वच्च दूद के उत्पादन के लिए आधुनिक डेरी फार्मों की स्थापना को बढ़ावा देना दूसरा, बच्रा पालन को प्रोचसाहित करना ताकि अच्छी नसल के दुधारू पश्मों को बचाया जाते तीसरा, व्यवसाईक पैमाने पर दूद की गुणवत्ता में बढ़ोत्री तथा पारंपरिक टेक्नलोजी में सुधार लाना चौथा, मुख्य रूप से अनियोजिक डेरी शेत्र के लिए बुनियादे सुविधाय उपलब्द कराना और स्वरोजगार पैदा करना नाबाट सबसिडी लोन दुधारू पश्मों की खरीद, शेट के निर्मान, एक दो मेहने की प्रारंभिक अबधी के दरान पश्मों के चारे पर दिया जाता है भूमी विकास, बार लगाना, डीजल इंजन, पंप सेट, बिजली कनेक्शन, गोदाम, मिल्क प्रोसेसिंग, परियोहन वाहन के लिए भी रिंड लिया जा सकता है नाबाट द्वारा, डेरी स्थापित करने पर बहुत कम ब्याज पर सबसीडी लोन मुहिया कराया जाता है आईए जानते हैं कौन-कौन इस लोन का फैदा उठा सकता है नाबाट सबसीडी लोन मुख्य रूप से किसान, व्यक्तिकत उध्यमी या एंट्रिप्रिन्योर, गेर सरकारी संगठन यानी NGO, कम्पनिया, असंगठीत और संगठीत छेत्र, स्वयम सहायता समूह, डेरी सहकारी समीतियां, दुग्द संग, मिल्क फेडरेशन आधी नाबाट सबसीडी लोन का फैदा उठा सकती है नाबाट सबसीडी लोन कहां कहां से प्राप्त किया जा सकता है नाबार सबसेडी लोन मुख्य रूप से वानिज्जिक बैंक, छेत्रिय ग्रामिन बैंक, राज्य सहकारी बैंक, राज्य सहकारी कृषि और ग्रामिन विकास बैंक और ऐसी संस्ठाइँ जो नाबार से पुनर्वित्थ प्राप्त करने के लिए पात रहें वहाँ से प्राप्त किया जा सकता है तो दोस्तों इस वीडियो में आपने नाबाड और नाबाड की डेरी सबसीडी योजना के बारे में जाना अगर आपको एफ वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में हमें लिख कर बताएं कि आपको एफ वीडियो कैसा लगा आगे आने वाले वीडियो में हम आपको नाबाड की डेरी सबसीडी प्राप्त करने की विधिव बताएंगे किश्चित तथा पसुपालन से संबंधित जानकारियों के लिए इस वीडियो को देखने और शेयर करने के लिए आप सभी का धन्यवाद